स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR STUDY YouTube channel पे। इस वीडियो के माध्यम से आप टीचर ट्रेनिंग से जुड़े हुए एक ऐसे टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे जिससे एग्जाम में बहुत ज़्यादा प्रश्न देखने को मिलते हैं। वह टॉपिक है आपका आत्म, जिसे अंग्रेजी में सेल्फ भी कहा जाता है। तो इस वीडियो के माध्यम से आप आत्म के बारे में चीज़ों को जानने वाले हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से आप किन किन टॉपिक को जानेंगे, तो सबसे पहले आप जानेंगे कि आत्म क्या है, इसके बाद आप जानेंगे आत्म का क्या अर्थ होता है, साथ ही साथ आत्म की क्या परिभाषा है इसको भी जानेंगे, और अंत में आप आत्म की विशेषता यानी कि आत्म के कौन-कौन से गुण होते हैं इसको भी अध्ययन करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग जानते हैं आत्म के बारे में यानी कि सेल्फ क्या होता है, इसको जानने का प्रयास करते हैं। देखिए, आत्म को जानने से पहले हम लोग कुछ ऐसे नाम को जानते हैं जो आत्म से जुड़े हुए हैं। कहने का मतलब कि आत्म का पर्यायवाची है, जैसे कि आत्म को स्व अथवा स्वयं भी कहा जाता है, यानी कि जहाँ कहीं भी आपको आत्म लिखा मिले या फिर स्व लिखा मिले या फिर स्वयं लिखा मिले या फिर अंग्रेजी में सेल्फ लिखा मिले, तो तीनों का मतलब, चारों शब्दों का मतलब एक ही होगा। बस ये सब शब्द एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, मतलब सबका एक ही होगा। तो चलिए अब हम लोग इसके मतलब की ओर चलते हैं, यानी कि आत्म के अर्थ की ओर चलते हैं कि आत्म का शाब्दिक अर्थ क्या हो सकता है, आत्म हम किसे कहेंगे। देखिए, आत्म जैसा कि आप यहाँ पर शब्द से ही आपको खुद पता चल रहा होगा कि आत्म का मतलब क्या है कि खुद से है, यानी अपना, अपने आप से है। तो हम कह सकते हैं कि आत्म का तात्पर्य व्यक्ति का अपने स्वयं के व्यक्तित्व से होता है, यानी कि व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति अपने बारे में जो भी चीज़ें खुद धारणा बनाता है वह चीज़ उसका आत्म कहलाता है, वही चीज़ उसका सेल्फ होता है। यानी कि दूसरे शब्द में आप कह सकते हैं कि स्वयं के बारे में विकसित विचार ही आत्म यानी कि सेल्फ कहलाता है या फिर सेल्फ होता है। यानी एक व्यक्ति अपने बारे में जो धारणा बनाए रखा है, जो अपने आप के बारे में सोचता है, विचारता है, वही चीज़ उसका आत्मा है। जैसे कि मैं क्या हूँ, मैं कौन हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप आगे जानेंगे आत्म के बारे में। तो चलिए एक एक करके हम लोग जानते हैं कि व्यक्तियों के बीच जो धारणा बनी होती है वह कौन-कौन से है और वह कितने प्रकार की हो सकती है। जैसे कि स्वयं के प्रति बहुत सारे व्यक्तियों के मन में, सभी व्यक्तियों के मन में कुछ ना कुछ धारणाएं बनी होती है, चाहे वो हम हैं या फिर आप हो। सब लोग अपने आप के बारे में कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें मन में बैठा के रखते हैं जो आपके लिए एक यूनिक होता है। जैसे कोई कहेगा कि कोई लड़का है, सपोज कीजिए ये जो लड़का तस्वीर में आपको दिख रहा है, कहेगा कि मैं बहुत लंबा हूँ, अपने आप से बातचीत करेगा, वह किसी को कहेगा नहीं, वो अपने आप में विचारेगा कि मैं लंबा हूँ। कोई कहेगा कि मैं गोरा हूँ, कोई कहेगा मैं श्यामला हूँ, कोई कहेगा मैं काला हूँ, कोई कहेगा कि मैं बहुत बुद्धिमान हूँ, कोई लड़कियाँ कहेगी कि मैं बहुत खूबसूरत है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो चीज़ें अपने आप यानी अपने आप के बारे में आप स्वयं अपने मन में सोचते हैं, अपने मन में धारणा बना रखे हैं, वही चीज़ आपका आत्म कहलाता है, वही चीज़ सेल्फ कहलाता है, वही चीज़ स्वयं कहलाता है, वही चीज़ स्व कहलाता है। तो कहने का मतलब कि कोई भी व्यक्ति जो अपने बारे में कहेगा कि मैं लंबा हूँ, गोरा हूँ, काला हूँ, बुद्धिमान हूँ, सुंदर हूँ, कुरूप हूँ, मैं बहुत तेज़ी से कोई भी चीज़ को कर सकता हूँ, मैं मंद बुद्धि से करता हूँ, ये सारे की सारे चीज़ जो उसके मन में आ रही है, यही चीज़ उसका आत्म कहलाता है। यानी अपने आप के बारे में कोई भी चीज़ को व्यक्त करना, कोई भी धारणा को बताना आत्म कहलाता है। जैसे आपके मन में ये चीज़ें लग रही हो कि ये टॉपिक तो बहुत ईजी है, मैं इसको आराम से कर लूँगा, अपने आप से ये चीज़ बातें कर रहे हैं, तो ये आपका आत्म है। कहने का मतलब कि आप समझ रहे हैं कि मैं इस चीज़ को अच्छे से कर लूँगा, यानी मैं इंटेलिजेंट हूँ, मैं बुद्धिमान हूँ। तो कहने का मतलब क्या है कि आप यहाँ पर अपने बारे में कह रहे हैं बुद्धिमान हैं, मतलब आप अपने आत्म को यहाँ पर प्रदर्शित कर रहे हैं। तो स्वयं का मतलब यही होता है, स्व का मतलब यही होता है, आत्म का मतलब यही होता है जो अपने मन में जो धारणा बनी होती है कोई भी व्यक्ति का खुद के मन में खुद के बारे में, वही चीज़ उसका आत्म कहलाता है। चलिए कुछ हम यहाँ पर इससे निष्कर्ष निकाल के कह सकते हैं कि आत्म ऐसी अवधारणा है जिससे कोई बालक स्वयं के बारे में स्वयं से बातें करता है। अपने बारे में हम खुद से बात करेंगे कि मैं गोरा हूँ, मैं काला हूँ, मैं लंबा हूँ, मैं नाटा हूँ, मैं बुद्धिमान हूँ। आप किसी से कहने नहीं जाइएगा, अपने बारे में आप खुद धारणा बना के रखिएगा। कोई बालक ऐसे भी होता है कि कहता है कि मैं फलाने से थोड़ा सा बौना हूँ, तो अपने आप को हीन भी समझता है, यह भी उसके लिए वो आत्म ही है। जैसे कोई कहेगा कि मैं बुद्धिमान नहीं हूँ, फलाने की अपेक्षा मैं कम बुद्धि वाला हूँ, तो वो अपने आप को थोड़ा सा हीन समझेगा, तो वह भी उसका आत्म ही है। आत्म हमेशा पॉजिटिव ही नहीं होता है, आत्म का उदाहरण हम निगेटिव रूप में भी ले सकते हैं। जैसे पॉजिटिव चीज़ें वो लंबा है, निगेटिव चीज़ें कि मैं उसके अपेक्षा बौना हूँ, तो दोनों चीज़ यहाँ पर आत्म कहलाएगा। ठीक है, तो I hope कि आत्म को आप यहाँ पर समझ गए होंगे। अब चलिए हम कुछ मनोवैज्ञानिक के द्वारा आत्म के द्वारा दिए गए आत्म के बारे में दिए गए परिभाषा की ओर चलते हैं, जिसमें से सबसे पहला जो मनोवैज्ञानिक है वह है कून एवं मिट्टरन। वे कहते हैं कि आत्म का आशय किसी व्यक्ति की स्वयं की पहचान के बारे में सतत रूप से विकसित होने वाली अवधारणा से है। यानी कि कोई भी व्यक्ति अपने स्वयं के बारे में, स्वयं के पहचान के बारे में जो एक अवधारणा बनाता है, जो एक धारणा बनाता है, वही चीज़ आत्म कहलाता है। ये कौन कह रहे हैं? तो कून कह रहे हैं। क्रेच और क्रेचफील्ड कहते हैं कि व्यक्ति जिस रूप में अपने आप को देखता है वही उसका आत्म है। यानी कि अपने आप को कोई व्यक्ति सुंदर देखता है, कोई अपने आप के बारे में लंबा बताता है, कोई अपने आप के बारे में बुद्धिमान बताता है, कोई अपने आप के बारे में बौना बताता है। यानी कि प्रत्येक व्यक्ति अपने आप के बारे में कुछ ना कुछ चीज़ें बताता है। जो चीज़ें जिस रूप में वो अपने आप को बताएगा वही चीज़ उसका आत्म कहलाता है। ये कौन कहते हैं? तो क्रेच और क्रेचफील्ड के अनुसार है। तीसरे मनोवैज्ञानिक है यहाँ पर किम्बल यंग। वे कहते हैं कि जैसा व्यक्ति को लोग देखते हैं या जैसा कि वह अंतरक्रिया के संदर्भ में अपने आप को देखता है या जानता है, वही उसका आत्म कहलाता है। यानी हम किसी व्यक्ति को जो देखते हैं या फिर हम अपने आप के बारे में जो भी चीज़ें बताते हैं वही हमारा आत्म है। तीनों मनोवैज्ञानिक का निचोड़ निकाल के आप कहिएगा तो आपका आत्म का जो है वह यही निकलेगा कि अपने आप के बारे में जो धारणा है वही हमारा आत्म है, वही हमारा Self है, वही हमारा स्व है, वही हमारा स्वयं है। अब चलिए हम लोग यहाँ पर बातचीत करते हैं कुछ आत्म के विशेषता की ओर कि आत्म को हम लोग किस तरह से उसके विशेषता को अलग अलग करके लिख सकते हैं अगर आपके एग्जाम में आ गए तो। तो आप सबसे पहले लिख सकते हैं कि आत्म का आशय खुद के बारे में निर्मित अवधारणा से है, यानी आत्म हमारा खुद के बारे में चीज़ों को बताता है, खुद के व्यक्तित्व के बारे में बताता है। इसलिए दूसरे पॉइंट में हम ये बताए हैं आपको कि यह व्यक्ति का महत्वपूर्ण पक्ष होता है और आत्म का आशय आत्म उन्नति एवं खुद आत्म सुरक्षा के बारे में चिंतन से है। आत्म उन्नति कहने का मतलब कि अपने आप में जो उन्नति करना चाहते हैं, और आत्म सुरक्षा का मतलब है कि खुद की रक्षा करना, यानी अपने आप को रक्षा करना। तो आत्म का आशय आत्म उन्नति यानी खुद के बारे में सोचना है, बस उन्नति के बारे में सोचिए, अपने रक्षा के बारे में सोचिए, यही चीज़ आत्म होता है, यही आत्म की विशेषता भी है। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट आप देखेंगे तो आत्म का विकास सामाजिक अंतरक्रिया का परिणाम है। देखिए यहाँ पर अंतरक्रिया नहीं अंतःक्रिया है यहाँ पर, ठीक है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर अंतर जो लिखा हुआ है, यहाँ र के जगह पर अंतःक्रिया है, ठीक है। तो सामाजिक अंतःक्रिया का क्या है, ये परिणाम है। आत्म क्या है, तो आत्म का जो विकास होता है वह व्यक्ति के सामाजिक अंतःक्रिया के परिणाम है, यानी समाज में आत्म का विकास होता है। इसके बारे में आगे मैं आपको बताऊंगा कि आत्म जो है वह जन्मजात होता है या फिर वातावरण में सीखा जाता है, ठीक है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर आप देख लीजिए कि आत्म का विकास सामाजिक अंतःक्रिया के परिणाम के स्वरूप होता है, ठीक है। आत्म शारीरिक एवं मानसिक दोनों ही प्रकार की विशेषताओं का सम्मिश्रण है। कहने का मतलब कि आत्म शारीरिक के हिसाब से आप वही कोई लड़का बोल रहा है कि मैं लंबा हूँ, यानी उसके शारीरिक विकास को वहाँ पे दर्शा रहा है। कोई कहेगा कि मैं गोरा हूँ, शारीरिक है। कोई कहेगा बौना हूँ, ये भी शारीरिक है। वही कोई कहेगा कि मैं बुद्धिमान हूँ, ये उसके मानसिक क्षेत्र को दर्शा रहा है। कोई कहेगा कि मैं कम बुद्धि वाला हूँ, ये उसके मानसिक क्षेत्र को दर्शा रहा है। इसीलिए कहा गया है कि आत्म किसी भी व्यक्ति के शारीरिक एवं मानसिक दोनों प्रकार के विशेषताओं को बतलाता है, यानी दोनों प्रकार के विशेषताओं का सम्मिश्रण है। ये क्या कहलाता है, ये आत्म है, यही Self है, स्व है, और आप कह सकते हैं तो यही स्वयं भी है। नोट के रूप में आप यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ कि आत्म की अवधारणा बच्चों में जन्मजात नहीं होती है। बच्चों की उम्र जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे आत्म की अवधारणा को अपने अंदर विकसित करते हैं। यानी कि आपके क्वेश्चन में आते हैं एग्जाम में कि आत्म जन्मजात होती है या फिर वातावरण से ग्रहण किया जाता है, तो आत्म की अवधारणा वातावरण से सीखा जाता है, ना कि जन्मजात होती है। क्योंकि आप सभी लोग देखते हैं कि जो बच्चा छोटा सा रहता है, सपोज कीजिए कि शैशवावस्था की उम्र तक का बच्चा के बारे में कोई भी चीज़ अपना अपने बारे में उसको खुद पता नहीं होता है कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मैं लंबा हूँ, गोरा हूँ, काला हूँ, कोई भी चीज़ का उसका मतलब ही नहीं होता है। ये सब चीज़ बच्चा तब जानने लगता है जब बच्चा थोड़ा सा विकसित होता है। आप कहें तो किस ये पूर्व बाल्यावस्था में प्रवेश करने लगे या फिर उत्तर बाल्यावस्था कहे तो बाल्यावस्था की उम्र में आकर के ही बच्चा ये सारी चीज़ों को जानता है। और वो भी उतनी ज़्यादा चीज़ नहीं जानता है जितने वो धीरे धीरे अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएगा तो उतनी ज़्यादा चीज़ें अपने बारे में जानने का प्रयास करता है। यानी कि एक मिच्योर बालक शारीरिक रूप से, मेंटली रूप से मिच्योर कह सकते हैं कि हम लोग का वही बीस बाईस के एज तक यानी किशोरावस्था के समाप्त होने के बाद बच्चे मिच्योर होते हैं, तब तक वह बहुत सारी चीज़ें अपने बारे में, खुद के बारे में जानने लगता है। तो आत्म का विकास इसलिए कहा गया है कि आत्म की जो अवधारणा है वह बच्चे में जन्मजात नहीं होती है। आत्म की अवधारणा बच्चे वातावरण में अपने समाज के साथ अंतःक्रिया करके, लोगों के बीच अंतःक्रिया करके, एक दूसरे लोगों को देख करके, क्रियाकलापों को कर करके उसमें विकसित किया जाता है, विकसित होता है। इसीलिए आत्म जन्मजात नहीं है, ये वातावरण के द्वारा विकसित होने वाली अवधारणा है। तो I hope कि आपको आत्म के बारे में सारी चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। जो भी कंसेप्ट में आपको पहले से दिक्कत था, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको वो सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई होगी। ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। अगर कहीं पे कोई समस्या है तो ये बातें भी आप हमें कमेंट के माध्यम से बताना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल वाले आइकन को इसलिए प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब कभी भी इसी तरह की रोचक, महत्वपूर्ण और उपयोगी वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल RKR STUDY को। धन्यवाद।